हेलो बच्चों, कैसे हो कैसे हो आप सभी? Welcome to you on our channel Vidya's Masti ki Pathshala. मैं हूँ आपके साथ आपकी Rutuja mam और इस वीडियो लेक्चर से हम कवर अप करने वाले हैं अपना स्टैंडर्ड एट का जनरल साइंस का लेसन नंबर फोर, बराबर। इस वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं, हमने लास्ट वीडियो में इन्फेक्शन थ्रू एनिमल देखा था, बराबर। रैबिस के बारे में पढ़ा था, फिर अलग-अलग टाइप के डिसीजेस पढ़े थे और फिर cancer, cancer के बारे में पढ़ा था जो नॉन infectious Disease था, ठीक है। तो अभी हम उसके आगे वाले टॉपिक पढ़ेंगे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, साथ में अपनी टेक्स्ट बुक लेके बैठना है और पेंसिल वगैरह लेके बैठना है। ओके गाइज, तो ये पेज निकाल दो, ठीक है। तो आपने, हमने क्या पढ़ा था, cancer के बारे में, बारे में पढ़ा था, उसके रीजंस पढ़े थे, फिर सिम्टम्स वगैरह के बारे में हमके, हमने जानकारी ले ली थी, ठीक है। तो अभी हम इस वीडियो से क्या करने वाले हैं, diabetes और उसके आगे वाले सभी टॉपिक कवर अप करेंगे गाइज, ओके। तो देखो, हमारा आज का पढ़ने वाला कौन सा टॉपिक है, diabetes. तो हम सबको पता है कि diabetes मतलब क्या, diabetes मतलब हम बोलते हैं कि शुगर, ठीक है। शॉर्ट में लिख लेती हूँ, diabetes मतलब ये हम कॉमन, कॉमन लैंग्वेज में बोलते हैं कि भाई हम, मेरे दादाजी को शुगर है, मेरे दादाजी को शुगर निकला, दादी जी को शुगर निकला, अ, निकला, ठीक है, ऐसे वगैरह बोलते हैं। लेकिन इसका साइंटिफिक नाम क्या है, diabetes होता है। Okay, the hormone insulin produced in pancreas controls the level of sugar glucose in blood. मतलब इसमें क्या होता है कि देखो, हा-, हार्मोन इंसुलिन सीक्रेट होता है और कहाँ पे होता है वो, पैनक्रियाज में। तो वो क्या कर लेता है, कंट्रोल कर ला, कर, करता है level of sugar glucose in blood. मतलब जो ब्लड, हमारे ब्लड में क्या होता है, ग्लूकोज होता है, बराबर है, प्रेजेंट होता है ग्लूकोज। तो उसमें वो, वो क्या करता है, वो शुगर की लेवल कंट्रोल करता है। ये काम किसका होता है, इंसुलिन का काम होता है, ठीक है। तो इसमें diabetes में क्या होता है, इंसुलिन की मात्रा ही गड़बड़ा जाती है। देखो, if insulin is secreted in low quantity, glucose level cannot be controlled and this disorder is called as diabetes. मतलब आपको क्या समझ में आया ये पढ़ के कि diabetes में क्या होता है, diabetes में हमारा जो हार्मोन है इंसुलिन, वो कंट्रोल्ड मैनर में, बैलेंस मैनर में नहीं रहता है, वो, वो कैन नॉट बी कंट्रोल्ड, और उसकी वजह से क्या होता है, diabetes मतलब शुगर लेवल, जो ग्लूकोज लेवल है वो भी हमारे ब्लड में कंट्रोल में नहीं होती है। और फिर हम बढ़, हम फिर हम बोलते हैं कि अरे शुगर बढ़ गई, शुगर बढ़ गई, ऐसे बोलते हैं, बराबर है। तो वो क्या होता है, वो हार्मोन इंसुलिन इनबैलेंस होता है बॉडी में, और इस उसकी वजह से क्या होता है, diabetes ये Disease होता है, ठीक है। उसके सिम्टम्स समझते हैं। देखो गाइस, अभी Symptoms which can not be ignored, मतलब सिम्टम्स की कौन से कौन से सिम्टम्स होते हैं। Frequent urination at night, increased obesity और वेट लॉस। तो क्या होता है, कोई कोई पेशेंट में बहुत ज़्यादा वेट गेन करते हैं, मतलब वो फैट हो जाते हैं, और फिर कोई कोई केस में क्या होता है, वेट वेट लॉस हो जाता है। कोई इसमें वेट गेन होता है तो कोई इसमें वेट लॉस हो जाता है, ठीक है, बिल्कुल दुबले पतले बन जाते हैं पेशेंट। और दूसरा कौन सा है कि यूरिनेशन, यूरिनेशन मतलब बहुत ज़्यादा मात्रा में यूरिन लगती है, ठीक है। तो ये ये है major symptoms of the diabetes, ठीक है। देन रीजंस क्या होते हैं diabetes होने के लिए? एक तो है हेरिडिटी। हेरिडिटी मतलब क्या? हेरिडिटी मतलब कि जनरेशन टू जनरेशन आया। जैसे कि अभी मैंने बोला कि आपके दादाजी को है, बराबर, मान लो अभी दादी को, ठीक है, हम यहाँ पे दादी लिखते हैं शॉर्टकट में, पेन नहीं काम कर रहा है मेरा, ठीक है, दादी, तो मान मान लीजिए कि दादी से पापा को आया, फिर देर इज़ लाइकली चांसेस कि पापा में से आप में आए, ठीक है, आप में आए या फिर आपके बहन या जो भी सिबलिंग्स है उसमें आ जाए। तो ये क्या है, जनरेशन टू जनरेशन जो भी ऐसे बीमारी जाती है फ्रॉम जनरेशन टू जनरेशन, तो उसको बोलते हैं, उसको बोलते हैं हेरिडिटी, बराबर। देन ओबेसिटी मतलब आपका फैट हो जाना, आपका बहुत ज़्यादा वेट गेन कर लेना, ठीक है। Lack lack of physical exercise, आपने ऐसे आ, क्या सॉरी ओबेसिटी मतलब आप जैसे ही फैट हो गए, आपने जैसे ही वेट गेन कर लिया, तो there is likely chances that कि आपको क्या हो सकता है, diabetes हो सकता है, ठीक है, ये एक मेजर रीज़न हो सकता है, ठीक है। Then lack of physical exercise, जैसे मान लो कि आपने रोज़ की दौड़ दौड़ भाग, exercise, योगा, प्राणायाम, ठीक है, जिमिंग, जो भी है, जो भी आप करते हैं, आपकी exercise नहीं हुई, फिजिकल exercise नहीं हुई रोज़ की, तो कुछ दिनों दिनों के बाद वो भी एक मेजर रीज़न बन सकता है diabetes होने का, ठीक है। दूसरा कौन सा है, दूसरा रीज़न है मेंटल स्ट्रेस, कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेने से, टेंशन लेने से भी क्या हो सकता है, diabetes हो सकता है। तो ये सबको हमको क्या करना है, इग्नोर, निगलेक्ट करना है, ये ये सब हमको बैलेंस बैलेंस्ड मात्रा में रखना है, ठीक है। टेंशन मतलब आपको, आप तो बच्चे हो, आपको तो कोई टेंशन नहीं है except the study and except exam exam. तो एग्ज़ाम के पास में जब आप पढ़े पढ़ाई करोगे तो ऑब्वियसली टेंशन तो आएगा, इसलिए क्या करना है, रोज़ थोड़ी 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 पढ़ाई करना है, तो तो अपने आप क्या हो जाएगा, मेंटल स्ट्रेस गायब हो जाएगा, बराबर। रोज़ थोड़ी सी फिजिकल exercise भी करना है, ठीक है, खेलना कूदना, साइकिल चलाना, वो वगैरह। और क्या, ओबेसिटी मतलब बहुत ज़्यादा जंक फूड नहीं खाना है, कभी कभी खा सकते हैं फास्ट फूड वगैरह, लेकिन ज़्यादा हमेशा या रोज़ रोज़ के रोज़ रोज़ नहीं खाना है। उससे क्या होता है, वेट गेन होता है, और फिर वेट गेन होने से क्या हो सकता है, diabetes हो सकता है, ठीक है। तो ये सब हमको क्या करना है, नहीं करना है। देन प्रिवेंटिव मेजर्स पढ़ते हैं अभी। प्रिवेंटिव मेजर्स मतलब हम इसको कैसे कर सकते हैं प्रिवेंट, क्या, फॉलोइंग द प्रॉपर डाइट. तो हमको क्या करना है, प्रॉपर मात्रा में क्या लेना है, डाइट लेना है, ठीक है। मतलब क्या क्या कहना चाहते हैं वो कि fast food and junk food ये नहीं खाना है। Medicine and exercise under the supervision of doctor helps keep the diabetes under the control. तो क्या करना है, एक तो डाइट बराबर लेना है और क्या करना है साथ में exercise कर लेना है और क्या करना है जिनको उनको मेडिसिन भी बराबर से ले लेना है, ठीक है। जो मेडिसिन डॉक्टर ने दी है वो मेडिसिन रोज़ के रोज़ बराबर ले लेना है, तो क्या हो जाएगा वो फिर आपकी diabetes कंट्रोल मात्रा में रहेगी, ठीक है। क्लियर। ये देखो ये सिम्टम्स है, किसी का वेट लॉस होता है, किसी का वेट गेन भी होता है। देन इरिटेट होते हैं, मतलब चिड़चिड़ करता है कोई भी आदमी जिनको वो हो गया है, वो diabetes हो, हुआ है वो लोग। देन फ्रिक्वेंट यूरिनेशन, यूरिनेशन भी बहुत ज़्यादा होता है। ओके, ब्लर्ड विजन मतलब उनकी दृष्टि कम हो जाती है, उनको अच्छे से नहीं दिखता, स्पेक्ट या चश्मा पहनना पड़ता है। तो ये सभी क्या है, ये सभी अलग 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 क्या है सिम्टम्स है, ठीक है। तो अभी हम बढ़ते हैं, आई होप सो आपको diabetes समझ में आ गया होगा। सो देखो अभी क्या है, अभी नेक्स्ट टॉपिक है हमारा miss use of medicine. Medicine के मिस यूज़ के बारे में अभी पढ़ते हैं हम लोग। तो देखो sometimes some people take the medicine without prescription of doctor, ठीक है। बहुत लोग ऐसे करते हैं कि जैसे मान लो कि फीवर आया तो अपने आप अपने मन से ही हम क्या कर लेते हैं, घर में कोई भी पड़ी हुई मेडिसिन ले लेते हैं without visiting to the doctor. Doctor के यहाँ जाते भी नहीं है, उनको बताते कि बताते भी नहीं है। हम लोग सोचते हैं अरे क्या सौ सौ दो सौ रुपये खर्चा करना है, पता है ना फीवर है, पता है ना फीवर के ऊपर ये मेडिसिन्स लेते हैं, लास्ट टाइम लास्ट टाइम ही तो दी थी डॉक्टर ने, तो अपने मन से ले लेते हैं। बराबर है कि नहीं गाइस, हम ऐसे करते हैं कि नहीं करते, बर बताओ। आपको तो ये पता पता ही होगा, आपके घर में ऐसे होता होगा तो। तो ये सब ये ऐसे नहीं करना है। क्यों नहीं करना है ये? क्योंकि आ, ऐसा हो सकता है कि आपको कोई दूसरी बीमारी हो, मान लो कि आपको कोई दूसरी बीमारी हो और आप दूसरे दूसरी मेडिसिन ले रहे हो, तो ये दूसरी बीमारी के ऊपर दूसरी मेडिसिन जाएगा तो वो आपके पूरी बॉडी में कुछ अलग इफ़ेक्ट पैदा कर सकता है, कुछ अलग हार्मोन सिक्रेट कर सकता है, कुछ अलग केमिकल्स डाल सकता है। तो इसकी वजह से दूसरे दूसरे भी प्रॉब्लम्स आपके बॉडी में क्रिएट हो सकते हैं। इसलिए क्या करना है, कोई भी medicine without prescription of doctor के, विदाउट प्रिस्क्रिप्शन से नहीं लेना है अपने मन से। या फिर मेडिकल, आप में से कई लोग ऐसे भी होते हैं जो मेडिकल या फिर फार्मेसी में जाते हैं, ठीक है, फार्मेसी में जाते हैं और वहाँ पे जाके बोलते हैं कि भैया ऐसे ऐसे हो रहा है, पेट दुख रहा है, आप दवाई दे दो। फिर वो भी लोग दे देते हैं उनको जो पता है हो, लेकिन वो ऑफिशियल तो डॉक्टर नहीं है तो उनको तो कुछ पता नहीं है एग्जैक्टली। तो इसलिए क्या करना है, डॉक्टर के यहाँ विजिट करना है और फिर वो वाली मेडिसिन लेना है, ठीक है बच्चों। इतना ध्यान रखना है आपको और आपके फैमिली को, फैमिली में भी सबको बताना है कि भाई ऐसे मत करो, अपने मन से मेडिसिन मत लो, ठीक है।
Then overdose of medicine may affect our body. तो बहुत ज़्यादा मेडिसिन लेने से भी क्या होता है, बॉडी में ओवरडोज होने से भी बॉडी ख़राब हो, होने लगती है। एग्जाम्पल में क्या दिया दिया है देखो, overdose of pain killers may damage the nervous system, excretory system and liver. तो बहुत ज़्यादा पेन किलर खाने से हम हमको ऐसे होता है ना बहुत, अरे आज पैर में दर्द है तो फटाक से ले लिया पेन किलर में कोई भी कोई भी गोली, या फिर जैसे मान लो कि हेडेक हो रहा है तो थोड़ा सा अगर थोड़ी मात्रा में है तो हम कोई भी बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन कोई कोई ऐसे लोग होते हैं कि जो अगर थोड़ा सा भी हुआ तो बर्दाश्त नहीं करते और फटाक से मेडिसिन्स ले लेते हैं, बराबर पेन किलर ले लेते हैं। तो उससे क्या होता है, बहुत ज़्यादा पेन किलर लेने से आपकी नर्वस सिस्टम ख़राब हो सकती है, साथ में एक्सक्रेटरी सिस्टम भी, लीवर भी ख़राब हो सकता है, किडनीज भी ख़राब हो सकती है, बराबर। तो ये सब क्या है, उसके डीमेरिट्स है मेडिसिन्स के ओवरडोज के। Overdose of antibodies may lead to nausea, stomach ache, dysentery, rash, white patches on tongue etcetera. तो क्या है, ये अलग अलग टाइप की अलग अलग बीमारी का ओवरडोज करने से क्या होता है, बॉडी के अलग अलग फंक्शनिंग, अलग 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 ऑर्गन्स खराब खराब हो सकते हैं, ठीक है। तो आपके लिए भी एक क्वेश्चन है, ठीक है, थिंक करना है उसके ऊपर। क्या क्वेश्चन है, poor people do not afford the costly medicines, is there any alternative for this and which one. तो क्या बोलते हैं कि देखो, पुअर पीपल ज़्यादा अफोर्ड नहीं कर सकते कॉस्टली मेडिसिन्स, बराबर है, महँगी वाली, तो फिर क्या करें, उनको ऐसे ही मरने मरने दे सकते हैं क्या? नहीं, तो उसके ऊपर भी कुछ अल्टरनेटिव हो सकता है, ठीक है। तो वो अल्टरनेटिव क्या हो सकता है, आप उसके आप उसके बारे में थिंक करो और फिर मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, ठीक है। उसके ऊपर अलग अलग अल्टरनेट अल्टरनेटिव्स भी है और हो भी सकते हैं, ठीक है। तो एक तो है योगा एंड प्राणायाम, ठीक है, क्या है, योगा बोल सकते हैं, yoga and for physical exercise बोल सकते हैं। तो इससे क्या होगा, इससे ऑटोमेटिकली हम क्या होंगे, ज़्यादा बीमार नहीं होंगे, तो फिर ज़्यादा फिर उधर दवा खाने में, डॉक्टर के उधर जाने में दिक्कत नहीं आएगी, मतलब बीमार ही नहीं होंगे तो जाने की ज़रूरत ही नहीं है, तो फिर उतना तो मेडिसिन्स का वगैरह खर्चा नहीं हो सकता, ठीक है। लेकिन दूसरे भी और अच्छे वाले अल्टरनेटिव्स है कि जब कोई पुअर आदमी बीमार हो, ठीक है, तो उसको वो फ़ायदा हो सकता है। तो कैसे हो सकता है वो आपको कमेंट सेक्शन में मुझे लिख के बताना है। पहले क्या करना है, इसके बारे में इंफॉर्मेशन निकालिए, ठीक है, और फिर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। तो चलो अभी हम बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। क्या है नेक्स्ट टॉपिक हमारा? Next topic is generic medicine. तो अभी पढ़ते हैं what is meant by generic medicine, ठीक है। तो चलो, generic medicines are also known as general medicines. कौन सी मेडिसिन? जनरल वाली, ठीक है, ज़्यादा बड़ी वाली नहीं, general medicines. These are manufactured and and distributed without any patent. तो वो निकालने के लिए, बनाने के लिए या फिर डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए किसी भी पेटेंट की ज़रूरत नहीं होती, ठीक है। तो अभी आप बोलोगे कि वो ma'am what is meant by patent, ठीक है। तो अभी मैं बताती हूँ यहाँ पे, ठीक है। पेटेंट मतलब क्या होता है, मान लो कि कोई एक, अ, जैसे फॉर्मूला वगैरह, ठीक है। अभी मान लो कि अभी क्या हुआ, अभी दो साल पहले कोरोना था, बराबर, ठीक है, कोरोना था, तो कोरोना के इसमें दवाई नहीं थी, बराबर, मेडिसिन्स नहीं थी। तो फिर क्या हुआ, साइंटिस्ट लोगों ने सर्च किया, ठीक है, साइंटिस्ट लोगों ने सर्च किया, फिर उन, उन्होंने कुछ कंपोजिशन बना के देखे, मिक्स करके देखे, तो उनको एक कंपोजिशन मिल गया, ठीक है। इसमें उन्होंने कुछ अलग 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 मटेरियल डाल दिए, ठीक है। अभी तो हम ए बी सी इसका नाम ले लेते हैं, A plus B plus C ऐसे डाल के उन्होंने क्या बनाया, एक अलग कुछ बनाया फॉर्मूलेशन, ठीक है। फिर उन्होंने लोगों के ऊपर ट्रायल करके देखा, तो ये क्या थी, ये, ये, ये उन्होंने वैक्सीन बनाई और फिर ये यूज़फुल थी। तो इन्होंने इसमें क्या डाला, ए बी सी, लेकिन हमको पता है क्या इन्होंने क्या डाला। तो अगर ऐसे करते ये लोग कि हाँ ठीक है, ये सबको बता देते कि हाँ मैंने ये कंपोजिशन डाला, ये डाला, ये डाला और फिर कोरोना के वैक्सीन बन गई। तो हमारे ये जैसे मान लो कि फॉरेन कंट्रीज़ में बन गई, तो फिर हमारे उधर भी क्या करते हैं गवर्नमेंट या फिर कोई भी प्राइवेट, प्राइवेट कंपनी वगैरह क्या करती थी, सेम, अच्छा वो इन्होंने ए बी सी डाला, तो फिर हमारे उधर की कंपनी भी क्या करती थी, इसमें ए बी सी डाल देती थी और फिर बना लेती। फिर इंडिया में ये क्या होता, ये वैक्सीन सबको लगती। तो फिर क्या होता है, ये वाली सेम जो कंपनी है उसका प्रॉफिट तो ये कंपनी, ये कंपनी ने मार दिया, ठीक है। मान लो कि इंडिया में ही है दोनों कंपनी, ठीक है, तो फिर इस कंपनी की वजह से इस कंपनी को क्या होगा, ऑब्वियसली लॉस होगा। तो ये क्या करेगा, ये, ये वाली कंपनी, ये फर्स्ट वाली कंपनी, फर्स्ट वाली कंपनी क्या करेगा, ये फर्स्ट वाले कंपनी ने उसमें कौन जो जो कंपोजिशन डाले, ये यहाँ पे जो लिखा है ए बी सी, तो ये ए बी सी कंपोजिशन का नाम नहीं बताएगा कि मैंने क्या क्या डाला, ठीक है। ये सब एक वो पेपर के ऊपर लिखेंगे और गवर्नमेंट के पास या फिर जो भी इंस्टीट्यूशन है उसके पास सेंड करेंगे, ठीक है। लेकिन कॉमनली पीपल को नहीं बताएंगे कि इसमें क्या डाला है। फिर वो सब चेक होने के बाद, प्रूफ होने के बाद, हाँ कि ये दवाई सच में काम की है, ठीक है, इसके मतलब इसका यूज़ ही है, कोई इसका लॉस नहीं है, तो फिर क्या करेगा वो कुछ सालों के लिए वो पेटेंट इस कंपनी के पास रहेगा, फर्स्ट कंपनी के पास। मतलब कुछ साल तक ये क्या हो सकते हैं, ये वाली दवाई, ये जो भी दवाई है ये कौन बना सकता है, ये सिर्फ ये कंपनी नंबर वन सिर्फ यही बना सकती, इसका ये कंपोजिशन चुरा के या छाप के या फिर या कंपनी टू नहीं बना सकती, ठीक है। तो ये क्या हुआ कि ये जो भी है कंपोजिशन, इसका हक, इसका अधिकार ये किसके ऊपर है, कौन से कंपनी के पास है, सिर्फ कंपनी नंबर वन के पास है। तो इसको बोलते हैं पेटेंट।
ठीक है, अगर ये पेटेंट बेचता है, ठीक है, इसने बोल लिया कि नहीं बा अभी अभी मुझे ये बेचना है ये कंपनी वाले के, ठीक है, ये मान लो कि ये कोई एक आदमी ने बनाया, ऐसे कुछ ढूंढ के निकाला, तो अभी ये इस कंपनी को बेचना चाहते हैं तो ये वो बेच भी सकता है, उतना वो अमाउंट लेगा जितना भी है, एक करोड़, दो करोड़, चार करोड़, एक लाख, वॉट एवर जो भी प्राइस है अकॉर्डिंग टू दैट सब्सटेंस, वो क्या कर लेगा, वो उसको बेच भी सकता है, तो उसको बोलते हैं पेटेंट। ठीक है, तो ये जो जनरल मेडिसिन होती है उसको डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए क्या, क्या पेटेंट नहीं लगता। This medicine at are at par in quality with branded medicines. Production cost of these medicines is very low due to the fewer expenses on the research at this formula is readily available. तो जो जनरल मेडिसिन होती है, कौन सी मेडि, ठीक है, जी एम लिख लेती हूँ मैं, जनरल मेडिसिन या फिर generic medicines, तो ये क्या है, ये कॉमन है, इसके ऊपर पेटेंट नहीं है, मतलब इसका जो भी फॉर्मूला है, ठीक है, मान लो एक्स वाई जेड ये फॉर्मूला है, तो ये एक्स वाई जेड फार्मूला उसको बनाने के लिए ये कॉमनली अवेलेबल है, ये सब कुछ, तो इस ये भी कंपनी बना सकती है, ठीक है, ए नाम की कंपनी, बी नाम की कंपनी भी बना सकती है और सी नाम की भी कंपनी बना सकती है। और ये जो भी कंपोजिशन है ये बिल्कुल ही कम, कम एक्सपेंसिव है, मतलब चीप क्वालिटी, चीप क्वालिटी नहीं लेकिन चीप प्राइस, ठीक है, चीप प्राइस मतलब कम प्राइस में मिलती है, तो इजीली अवेलेबल होती है मार्केट में, तो ये बनाने में ज़्यादा कॉस्ट नहीं लगती। फिर मान लो कि ये दस कंपनी नंबर ए दस रुपये में बेच रहा है, तो ये बोल सकता है कि नहीं अगर तो ये शायद नौ रुपये में बेचेगा, ये शायद आठ रुपये में बेचेगा, तो ऐसे होके ये क्या होती है, उसकी प्राइस लेस हो जाती है, ठीक है, किसकी, जनरल generic medicines के। ओके, तो ये कुछ ऐसे डायग्राम, डायग्राम दी है जनरल मेडिसिन्स। ओके, समझ लिया यहाँ तक। नाउ तो अभी हमको क्या पढ़ना है, लाइफस्टाइल एंड Diseases. तो हम लाइफस्टाइल में चेंज करके क्या कर सकते हैं, अपनी लाइफस्टाइल अच्छी बना के Disease को अवॉइड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो पढ़ते हैं। Lifestyle includes the daily routine and the type of food. मतलब हमारे डेली रूटीन में क्या करते हैं हम, क्या खाते हैं, ठीक है, कैसे सोते हैं, कितने टाइम सोते हैं, exercise करते हैं कि नहीं करते, या दिन भर बैठे बैठे ही रहते हैं या फिर सोते सोते ही रहते हैं, तो ये क्या है, ये हमारी लाइफस्टाइल है। Nowadays habits like staying in bed till late morning and going to the bed at late night, frequent changes in the meal timing, lack of physical exercise, consumption of junk food etcetera have been increased and due to this such people getting sick frequently. तो क्या होता है अभी कि ये अभी हम, हम लोगों की हैबिट बन गई। कौन सी हैबिट, रात रात में बारह या एक बजे तक व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम देख लेना, फेसबुक देखते देखते सो जाना। मतलब हमको रात में सोते सोते कितना बज जाता है, एक दो बारह ऐसे बज जाते हैं, ठीक है। तो फिर और ये होने के बाद सुबह स्कूल है या फिर ऑफिस है तो हमको जल्दी भी उठना पड़ता है, या फिर कभी-कभी बहुत लेट बहुत लेट उठते हैं। बहुत लेट उठने से सुबह की अच्छी फ्रेश वाली जो फ्रेश मॉर्निंग है वो हम क्या करते हैं, वो हमको मिलती ही नहीं फ्रेश मॉर्निंग, बराबर। एक तो लेट उठने से, या फिर अगर हम बहुत लेट सो के बहुत जल्दी उठ रहे तो हमारी क्या होती है, प्रॉपर स्लीप नहीं होती, ठीक है। मान लो कि आप रात को बारह बजे सो गए और सुबह पाँच बजे उठ गए तो फिर आपकी नींद कितनी हुई, फाइव आवर्स की। लेकिन in an average seven hours की स्लीप हर हर किसी को इम्पोर्टेंट है। कितनी, सेवन आवर की। और आप आपने कितनी ली, फाइव आवर की ली। तो फिर इसकी वजह से क्या होता है, पूरे बॉडी में डिस्टर्बेंस आ जाता है और हमारी आदतें आदतें बदल गई। हम लैक ऑफ फिजिकल exercise, मतलब अभी हम फिजिकल exercise ज़्यादा करते ही नहीं है, दिन भर बेड बेड पे ही होते हैं, ठीक है। बेड पे बैठ के टीवी देखना, सोफे पे बैठ के टीवी देखना, ऐसे ही काम चलता रहता है। कंजम्पशन ऑफ जंक फूड, ज़्यादा ज़्यादा मात्रा में जंक फूड खा ला खा लेना, ये इन सभी हैबिट्स की वजह से क्या हुआ है, हमारा लाइफस्टाइल बिगड़ गया है और इसकी वजह से हम बहुत ज़्यादा मात्रा में क्या होते हैं, सिक होते रहते हैं, हमेशा दस पंद्रह दिन के बाद बीमारी बीमारी रहते हैं, ठीक है। तो हमको क्या करना है, लाइफस्टाइल चेंज करना है। If a frequency of becoming sick is to be lowered, people should follow right style. ठीक है, तो राइट राइट लाइफस्टाइल इस्तेमाल करने से, फॉलो करने से क्या होता है, हम ज़्यादा बीमार नहीं पड़ते। It must include sufficient sleep. तो हमको क्या करना है, मिनिमम डेली सेवन आवर की सफिशिएंट स्लीप लेना है, सेवन टू एट आवर्स की। देन राइट फूड, बिल्कुल राइट डाइट लेना है, ठीक है। जंक फूड, फास्ट फूड को अवॉइड करना है, प्रॉपर घर का खाना खाना है। योगास करना है, योगासना मतलब योगा अभी मैंने बताया, योगा, प्राणायाम, फिजिकल exercise, ठीक है। साइकिलिंग चलाना, खेलना कूदना, ये सब करना है। Physical exercise should also as per owns owns capacity. ऐसे नहीं कि बहुत ज़्यादा चलो जिम में चले जा रहे हैं तो बहुत ज़्यादा एक दो दिन में ही मसल बना रहे हैं, या फिर किसी को इम्प्रेस करने के लिए बहुत ही ज़्यादा डम्बेल्स या फिर वेट हम क्या कर रहे हैं, लिफ्ट कर रहे हैं, तो ये गलत हो सकता है। इसका आपके बॉडी के ऊपर रिवर्स इफेक्ट भी हो सकता है। इसीलिए जिसकी जितनी भी कैपेसिटी है अकॉर्डिंग टू दैट क्या करनी चाहिए, फिजिकल exercise कर लेनी चाहिए। Then pranayama and yogasana should be perform under the expert supervision. ये भी गलत नहीं होना चाहिए, नहीं तो इससे भी क्या हो सकता है, इससे भी कुछ रिवर्स इफेक्ट पड़ सकता है आपके बॉडी में, तो वो भी किसी एक्सपर्ट से समझ के कर लेना है, ठीक है। Then see the videos of pranayama and yogasana. तो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा मात्रा में यूट्यूब पे वगैरह अवेलेबल होते हैं प्राणायाम योगासन्स की videos.
Vaccination. Vaccination is important to prevent infectious disease. Infectious disease को प्रिवेंट करने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट क्या है और सबसे फ़ायदेमंद चीज़ कौन सी है? Vaccination. Collect the vaccination schedule chart. ठीक है, तो क्या करना है, कलेक्ट करना है आपको क्लिनिक में जाके कि भाई कौन से कौन से वैक्सीनेशन वैक्सीनेशन होती है, कब कब लगानी पड़ती है, इससे क्या कौन से Disease हम प्रिवेंट कर सकते हैं, ऐसे वगैरह आपको इन्फॉर्मेशन निकालनी है। ज़्यादातर वैक्सीनेशन आप जब बिल्कुल ही छोटे होते हो, बच्चे होते हो, तभी ज़्यादातर वैक्सीनेशन हो चुका होता है। और ये अभी तो हमको सबको पता है कि कोरोना के वैक्सीन के बारे में कि प्रिवेंट, कोरोना को प्रिवेंट करने के लिए सभी ने अभी तक वैक्सीनेशन लगाई है। ठीक है, फर्स्ट डोज सेकेंड डोज हो गया है और अभी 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 बूस्टर डोज भी निकला है। ठीक है, तो ये सब आपको क्या करना है, वैक्सीनेशन सबसे ज़्यादा प्रिवेंटिव मेजर में बहुत ही इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट स्टेप है कि किसी भी Disease से, infectious Disease से बचने के लिए। ठीक है, क्लियर यहाँ तक समझ में आ गया? तो देखो गाइस अभी क्या है, do you know, do you know पढ़ लेते हैं शॉर्ट में। Government of India declared the Pradhan Mantri Jan Aushadhi Yojana on first July 2015 में गवर्नमेंट ने क्या डिक्लेयर किया? Pradhan Mantri Jan Aushadhi Yojana. In this scheme best quality medicine are made available in affordable prices to the citizens. Jan Aushadhi store are launch to this purpose. तो क्या हुआ है देखो, जन औषधि स्टोर करके गवर्नमेंट ने मेडि-, मेडिकल्स ओपन किए हैं। उसमें क्या होता है कि ये, ये जो स्कीम दी है, जो नाम दिया है प्रधानमंत्री जन औषधि योजना के अंतर्गत अफोर्डेबल प्राइस, प्राइस में मिलती है कि मान लो कोई दवाई है जो ओनली वन पीस, मान लो कि वन, सिर्फ वन टैबलेट मान लो कि फाइव हंड्रेड की है, तो ये अफोर्डेबल नहीं है। ठीक है, तो ये हम मान लो कि डॉक्टर कुछ आपको ऐसे बीमारी हो गई है और डॉक्टर ने आपको थर्टी ऐसे मेडिसिन्स दिए हैं खाने के लिए, तो और एक मेडिसिन फाइव हंड्रेड की है, तो ये फिर बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ जाएगा, बराबर। तो नॉर्मल या फिर पुअर मिडिल क्लास पीपल, इसको अफोर्ड नहीं कर सकते। तो इस स्कीम के अंतर्गत क्या हो, क्या हो सकता है कि इसकी प्राइस कम हो सकती है, अफोर्डेबल प्राइस हो सकती है, तो कि हम पुअर आदमी या फिर मीडियम क्लास का आदमी उसको खरीद सके। ठीक है, तो ये होता है इस स्कीम के अंतर्गत। समझ में आ गया बच्चों यहाँ तक? Indian companies export the generic medicine on large scale. तो इंडिया में बहुत ज़्यादा मात्रा में generic medicines बनती है और हम क्या करते हैं, एक्सपोर्ट भी करते हैं, मतलब बाहर फॉरेन कंट्रीज में भी भेजते हैं। This medicine are sold under the brand name with the high prices in India. In America 80% medicine used are generic and due to this hundreds of billions of money is saved there. तो क्या होता है, अमेरिका का उन्होंने एग्जांपल दिया है, वहाँ पे 80% medicine are generic medicine use होती है, मतलब जो जो अफोर्डेबल कॉस्ट में मिलती है, और हमारे, हमारे उधर इंडिया में वही थोड़ी सी कॉस्टली पड़ जाती है, इसीलिए वो बोल रहे हैं कि उधर क्या होते हैं, पैसे सेव होते हैं।
ठीक है, तो वो अलग अलग मैटर होता है। क्या है ब्लड डोनेशन, जिनके पास ब्लड नहीं है, जिनको ज़रूरत है, उनको क्या करना चाहिए, ज़रूरतमंद आदमी को ब्लड डोनेट कर, करना चाहिए। ठीक है, ये ये सब एटिकेट्स है, मैनर्स है, ये सब आप लोगों को आई होप सो पता ही है। ठीक है, तो इस तरह से क्या करना है, हमको ब्लड डोनेट करना है। अभी आप तो बच्चे हो, लेकिन जन जागृति फैलानी है कि भाई ब्लड डोनेट करो। ओके, तो इसी के साथ हमारा लेसन लेसन अभी क्या होता है, लेसन अभी ख़त्म होता है। तो जल्दी से जल्दी हम क्या करेंगे, इस वाले इस वाले चैप्टर की हम exercise लेंगे। क्या लेंगे, exercise लेंगे। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में। तो till then stay tune guys, I hope so आप सबको ये कंसेप्ट अच्छे से समझ में आ गई होंगी। तो क्या करना है, लाइक करना है हमारे वीडियोस को, आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है, और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही आपको क्या कमेंट सेक्शन में भी आप अपने डाउट्स पूछ सकते हो या फिर आप आंसर्स भी दे सकते हो। Thank you so much guys, have a nice day, take care, stay tuned, bye bye. Next video में हम exercise कवर अप करेंगे। बाय।